तो इस वीडियो के अंदर में ऐसे कुछ इंपोर्टन्स कंपनी के अपडेट्स शेयर करूँगा जो बहुत ज्यादा हेल्प करेगा आपको अफकर टेंस में कुछ नया कुछ सीखने के लिए नया कुछ जर्णी होने के लिए चलो एक एक करके सारे पॉइंट्स देख लेता ह कंपनी है तो सबसे बड़े कंपनी है गेल इंडे लिमिटेड और सेकंद्स पोजिशन में कौन है अदानी टोटल गास इसका मार्केट के अब करीवें 85,000 क्रोड है मुझे अदानी टोटल गास के कुछ खासित पॉइंट देखने को मिला जो मैं आपको बता दू दू देख मतलग कुछ पॉइंट्स जो है जो कंपनी के लिए खास पॉइंट्स बना रहा है कुछ पॉजिटी पॉइंट्स यहां पर बनता हो देखने को मिले अभी एटी जेल के उपर मतलग अदानी टोटल गास के उपर एक डेटा में आपके साथ सेर करू तो आप चौक जाओगे क कॉपनी के उपर देखिया जो करजा है वह लगा घटे चले जा रहे थींगे रहे धिरी दे करके बढ़ता हो देखने को मिले और जो बॉरैंग से वह 1550 करोड के आसपास देखने को मिले पतलो जो कर्जा है वो यहापे बढ़ता हूँ देखने को मिला है अभी इही चीज को अगर मैं फिर से दोरा हूँ कि कमपनी इसके पर जो कर्जा बढ़ा है क्या इस कर्जों को वो easily मिटा सकते हैं हाँ बिल्कुल मिटा सकते हैं कि कि खुद के पास reserve 3400 क्रोड है खुद के पा मुझे लगता है जो रिजाब्या पर बड़ा है जिस तरह के से फिक्स्ट असरिया पर बड़ा है उसके कारण कंपानी के उपर ग्रोध भी अच्छा का सा होने वाले है जो लोग सोच रहे थे कि हिंदन बार के रिपोट आया फिर से तो कंपानी फिर से बरबात हो जाएगा ज कि बड़ी इंवेस्टर वास से पैसा कमाया और रिटल पब्लिक को पूरा कूरा बरबात कर दिया तो इसलिए मैं हमेसा बोलता हूँ कमपानी के उपर सोच समझ कर काम करने चाहिए जैसे एटीएल के उपर अगर चार्ट को दिखो अब ध्यान से देखना एक वीग फॉल एक अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिला दो हाजार मतलब बाइस के बाद जब हिंदन बार के रिपोड आया था तब उसके बाद एक कितने बड़े क्रियास हुआ था और उसके बाद एक भीर देकर करने का भी कोशिस कर रहा है अभी फिलाल के लिए कंपानी के उपर ए अगर इस नीचे लेवल तक आये तो यहां पर बेस तरीके से आपर क्या बन सकता है एंटी बन सकता है अभी इस बेस तरीके से एंटी पॉइंट से अगर बता दू तो कंपानी के उपर अगर इस लेवल को टच करें जो इस लेवल निकल करें 700 का असपास तो यहां से कंपान का sales ठीक है, जो company का profit ठीक है, वो company का fundamentals भी ठीक है, तो वो company के उपर correction होने के बाद, वो recovery जोरू करेगा, और बड़े-बड़े operator का यही खेल है, आप थोदी देख सकते हैं, जब यहाँ पर company big bounce किया था, तब volume भी देख लीजिए, इतना high volume level देखने को मिला था, इस तरी के से high धीरी-धीरी-धीरी करके नीचे आ रहा है, और इस नीचे level को touch करेगा, तब क्या बनेगा, entry बनेगा, यह कि operator इसको फिर से इस नीचे level तक ले के आएंगे, और यहां से फिर से buy करेगा, और इस top level तक उसका target रहेगा, तो इस तरी के से strategies को पर में बहुत बाहर काम किया हो, और इस काम के basis में, मुझे इस company के stand बहुत strong लगा, तो इस strategies को पर में continue जोरू करना चाहूँगा, तो please में request करूँगा, यह एक रिक्स्री trade होगा, तो इस trade को लेने से पहले, आपके financial advisor के साथ एक बाहर जोरू चर्चा कर लेना, next company उसका नाम है पतन जली, देखे पतन जली ही company का target point कितना बागी था, तो total जो top के थे, उससे का target point को देखे हूँ, तो almost 3-3% के आसपस बागी थे, अब मुझे आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, क्या हम लोग सोस्ते के चलो कोई patterns केड हुआ है, कफ़ी धाने patterns बना, breakout हुआ, तो वो target लेकर ही दम लेंगे, ऐसे बिलको नहीं, देखे, जब breakout हुआ था, यहापर जब breakout हुआ, breakout confirmation भी हुआ था, उसके बाद एक बार retest करने के लिए आए, तो retest करने के बाद company एकी जगा पर कुछ volume किया, मतलब एकी जगा पर company यहापर range बनाया, देखे, यहापर भी range create किया, यहापर भी किया, यहापर भ बन चुके थे, मतलब company को पर यहापर जो studies बना, एक बार में color change करके आपको दिखा दू, तो और भी आपको असान होगा, यह सारे चीज को देखने के लिए, चलो, तो आप देख सकते हैं, यहापर जिस तरीके से strategies बने थे, अभी मैं आपको बता कि इस तरीके सा अगर कोई भी buying volume आपको दीखे, और company का financial लगा ठीक है, तो उस range को marking कर लेना, और जब भी इस निचे level को touch करेगा, तब बनेगा entry, और इस peak level तक बनेगा इसका target, बतलब यहापर अच्छा खासा, यहापर anti points और target points मुझे मिला, जिस points को मैं यहापर continue किया, और सांधा तरीके से यहाप person काम नहीं करेगा, आपको कभी-कभी इस तरीके से strategies में losses में मिलेगा, तो जब भी आप कोई भी companies को पर काम करने के लिए सोचते हैं, तो आपको यह बात याद रखना होगा, कि आपको fund management बहुत importance है, कि आप fund management नहां करके ही काम कर रहे हैं, पूरा के पूरा एक ही company के पर प patterns बना था, काप्मी धहने patterns का, उसका जब retest हुआ था, उसके according मुझे यहापे best तरीके से anti-points मिला था, और company धीर दे करके उपर जाने के courses कर रहे हैं, और finally दिखिए इसका target लेके चला था, करीबन 2065 के आसपास, तो 2065 के आसपास इसका target लेके चला था, और मुझे लगता है कुछ इस तरीके से levels निकल का रहे हैं, यहापे strongly support देखने को मिला, 1600 रुपीज के आसपास, क्योंकि यहापे strongly support दो तरीके से मिलेगा, पहला तो यहापे support मिलेगा, और दूसरा 200 is moving average का भी support मिलेगा, तो दो तरीके से support यहापे मिल सकते हैं, तो मेरे ही सबसे, यहापे company के पर जो pressurize है, उस pressurize company continue कर सकते हैं, और बाकी आपकी क्या opinion है, जो मुझे comments करके बता सकते हैं, तो next जो company है, उसके बारे में चर्चा करूँ, उसके नाम है JSW Steel Limited, तो basically JSW Steel Limited इंडिया के एक popular company है, जिसका market क्याव है, दो लाग तीस हजर क्रोड के आसपास, दो लाग तीस हज आसपास देखने को मिले, और company का peer issue है, वो भी देखा जए, तो industry peer issue के आसपास है, तो ये data में क्यों दिखा रहा हूँ कि कि देखी, company का growth देखने से पहले, company का value से चेक करना बहुत important है, अभी growth के बारे में चर्चा करूँ, उससे पहले कुछ updates है, क्यों मैं आपके साथ से देखिए, buy data steel, target price 1140, मतलब data steel के उपर buying recommendation किया रहा है, sorry, jsw steel के उपर buying recommendation किया रहा है, तो jsw steel के उपर buying recommendation किया रहा है, 1140 तक range देखने, दिया गया है, और वो भी किस ने दिया ICI से securities ले, अब इसका technically chart parents देखू, तो 1140 रुपीज का मतलब क्या है, इस peak level तर, almost manage this level को follow करके च level तक, मैंने किस level को क्यों follow किया, देखे मुझे आप एक patterns दीखा, यो pattern को जिस तरह के से बने, पहले कब बने, और इसके बाद दो बार handle बने, और final देखिए, breakout होने के बाद, company एकी जगा पे धीरी-धीरी करके उपर जा रहा है, पतलब एक higher high करते-करते वो आगे बढ़ र उसके against में company easily इस top level तक जा सकते है, जो level निकल कर रहे करीबन 1142 रुपीज के आसपाद, और ICSA securities ने इसको 1140 तक target दिया है, तो देखा जाएगा, target होगा के नहीं होगा, इसके लिए आपको इस company के उपर deeply research करना चाहिए, जैसे company के उपर target होने से पहले, बतलब NT लेने से पह ग्लोबाली market में जीस तरी किसे pressure ही जा रहा है, तो उसके कारण थोड़ा सा volatility है, बाकि साल भर की data देखो, तो साल भर में जो पिछले साल में company का profit कम हो गया था, वो इस बार फिर से recovery कर चुके है, मतलब sales and profit गो चीठा काम कर है, जो company को आगे बढ़ाने के लिए काफी है, त इक्सिटा कॉटर लिमिटेड, देखा जाए तो इसका sector के बारे हम बात कर तो वो एक textile company है, तो textile industries में company बहुत चोटा company है, फिर भी इस company ने एक update बहुत बढ़ा सा दिया, company यहापे देखे bonus देने जा रहे है, देखे 20 of September में company 1 to 3 सुखा, मतलब हाद इन सहर के बदले आपको एक textile देने जा रहे है, मतलब पिछले दिन में आपको तीन के बदले एक textile मिल चुके है, कितने सारे लोगों को split मिला है, मुझे जोरू comments करके बताना, वीडियो अच्छे लगे तो please like करना, और इस वीडियो में सारे information education purpose में था, काम करने से पहले एक बार आपके financial advisor के सार बा कि ऐने बाट झाल झाल